Good morning friends, welcome back to study with Gyan Prakash. Bihar public service commission की ओर से कुल 16 विषयों के जो परिणाम हैं जारी कर दिए गए हैं, ये पीजीटी लेवल के हैं, यानी कि ग्यारहवीं बारहवीं के परिणाम हैं। और यहाँ पर एक नोटिस और भी लगाई गई है कि जिन अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट पठनीय नहीं हैं उनके लिए डेट एक्सटेंड की गई है। आप प्राइमरी के हों या फिर नौवीं दसवीं में या फिर ग्यारहवीं बारहवीं में, तो अगर किसी भी कारण से आपने जो दस्तावेज अपलोड किया है उसमें कोई गलती है या वो अपठनीय है, तो सही दस्तावेजों को पुनः आप 18 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक अपलोड कर सकते हैं। हाँ, एक बात ध्यान रखना कि ये जो दस्तावेज आप, आप अपलोड करेंगे ये काउंसलिंग के पहले अपलोड कर दीजिएगा, क्योंकि काउंसलिंग में क्या हो रहा है कि सबसे पहले तो आपको अपने दस्तावेज जो आप अपलोड किए हैं उनको ही डाउनलोड करके आपको काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है उसमें शामिल होना है। इस पर एक अलग से वीडियो मैंने कल बनाया था, उसको देख लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे रहा हूँ। तो आयोग की वेबसाइट कौन सी है? Online B P S C dot Bihar dot G O V dot in. इस पर आप लॉगिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कर लीजिए और डैशबोर्ड पर जाकर त्रुटि रहित एवं पठनीय प्रति अपलोड कर सकते हैं। अपलोड किए गए जो, जो दस्तावेज आप अपलोड करेंगे उनका जो साइज होगा वो 100 के बी तक होना चाहिए। अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज की छायाप्रति राजपत्रित पदाधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होनी चाहिए और साथ ही अपलोड करते समय राजपत्रित पदाधिकारी का नाम, पदनाम, पद स्थापन का स्थान और संपर्क संख्या पोर्टल पर अंकित करना सुनिश्चित करेंगे। तो ये जानकारी जो है बहुत ही अहम है। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर कुल मिला के देखा जाए तो 16 विषयों के परिणाम जारी कर दिए गए हैं और बाकी के जो परिणाम हैं वो आज यानी कि 18 अक्टूबर को जारी किए जाएंगे। और रही बात नियुक्ति पत्र वितरण की, तो 2 नवंबर को नियुक्ति पत्रों का वितरण भी किया जाएगा। मुख्यमंत्री 2 नवंबर को गांधी मैदान में शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देंगे। सबसे बड़ी बात है कि 6 भाषा विषयों में आधी से अधिक सीटें जो हैं वो खाली रह गई, मतलब कि केवल 25.38% अभ्यर्थी ही चयनित हो पाए सीटों के मुकाबले। तो यहाँ पर निश्चित रूप से जो 75% वाला क्राइटेरिया था वो भी फॉलो नहीं हो सका, क्योंकि अभ्यर्थी उत्तीर्ण ही नहीं हो पा रहे थे तो कैसे होता। फिलहाल यहाँ पर एक लिस्ट में आपको दिखाता हूँ कि सीटें कितनी थी और लोग चयनित कितने हुए, क्योंकि बड़ी विडंबना है, एक तरफ तो बेरोजगारी की ये स्थिति है, ऊपर से जब वैकेंसी जाती है तो अभ्यर्थी जो हैं वो अपनी योग्यता को साबित ही नहीं कर पाते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे हिंदी में 3221 पदों में केवल 525 उत्तीर्ण हुए, अंग्रेजी में 3535 पद में केवल 2323, अंग-, संस्कृत में बारह सौ नवासी पद में केवल दो सौ अट्ठावन चयनित हुए, उर्दू में सत्रह सौ नवासी, में केवल 145, बांग्ला में 27 सीटें थी, केवल एक अभ्यर्थी चयनित हुआ। एक सौ अट्ठावन सीटें मैथिली में थी, केवल अड़तालीस चयनित हुए। उसी प्रकार से बाकी आप देख देख लीजिए यहाँ पर केमिस्ट्री में कुल चार हज़ार सात सौ निन्यानवे पदों के सापेक्ष केवल एक हज़ार बहत्तर लोग कट ऑफ को क्लियर कर पाए हैं। तीन हज़ार बत्तीस सीटें थी फिजिक्स में, छः सौ बयासी लोग। एक हज़ार तैंतीस में केवल दो सौ उन्यासी भूगोल में, एक हज़ार चार सौ चौंतीस में केवल एक सौ अट्ठावन समाजशास्त्र में। बाकी की स्थिति जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो बड़ी ख़राब स्थिति कही जाएगी। और जो अभ्यर्थी यहाँ पर चयनित हुए हैं उनकी काउन्सिलिंग भी आज से स्टार्ट हो रही है। चयनित अभ्यर्थियों की काउन्सिलिंग की तिथि जिला शिक्षा विभाग ने तय कर दी है और 18 से 23 अक्टूबर तक काउन्सिलिंग होगी। उच्च माध्यमिक शिक्षकों की काउन्सिलिंग 20 और 21 अक्टूबर को जिले में सुबह साढ़े नौ बजे से होगी। तो इसके बारे में जो नोटिस है ना वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लगा दी गई है, तुरंत जाके चेक कर लीजिए किसकी काउन्सिलिंग कब है। हाँ, एक बात और भी है कि जिनकी काउन्सिलिंग आज है वो नहीं पहुंच पा रहे हैं, उनको एक मौका और दिया जाएगा। इस पर भी यहाँ पर खबर है, आगे मैं आपको बता रहा हूँ। माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट आज आएगा, तो यानी कि माध्यमिक शिक्षक परीक्षा का परिणाम बुधवार को आएगा। इधर उच्च माध्यमिक न्यूनतम कट ऑफ पर रिजल्ट दिया गया है, तो यानी कि आज नौवीं दसवीं का जो परिणाम है वो भी आज जारी हो रहा है, ठीक है। तो माध्यमिक शिक्षक वाला, उच्च माध्यमिक वाला तो आ गया, माध्यमिक वाला जो है आने वाला है। और काउंसलिंग के लिए जो शिक्षाकर्मी हैं उनके जो उनकी जो छुट्टियां थी वो अगले आदेश तक रद्द कर दी गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उच्च माध्यमिक शिक्षकों की काउंसलिंग 20-21 को गृह जिलों में होगी, यानी कि जिस ज़िले में उनको जो नियुक्ति मिली है, नियुक्ति की लिस्ट भी वेबसाइट पर दे दी गई है, ठीक है। मैं मैंने कल ही आपको बता दिया था कि डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट यहाँ पर पहले ही कर दिया गया है, आप खुद ही देख सकते हैं। जैसे कि हर विषय के लिए जो डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट है वो आपको दे दिया गया है। आप बीपीएससी की जो वेबसाइट है उसको उसको विजिट करें, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जो भी आप सोच रहे हैं कि ये चीज़ कहाँ होगी, कैसे होगी, तो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको एक साथ मिल जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप जा सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो मैटर है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वो क्या है उसको आप एक बार समझ लें। बीपीएससी से अनुशंसित शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की तिथि शिक्षा विभाग ने तय कर दी है। 18 अक्टूबर से दुर्गा पूजा की नवमी यानी कि 23 अक्टूबर तक काउंसलिंग होगी। उच्च माध्यमिक के शिक्षकों की काउंसलिंग 20 और 21 अक्टूबर को होगी और उनके जिले में सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होगी। सभी अभ्यर्थी संबंधित वेबसाइट पर देख सकते हैं कि किस जिले में उनकी काउंसलिंग है। तो 20 अक्टूबर को भौतिकी, रसायन, जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र, इतिहास, भूगोल, समाजशास्त्र, संस्कृत, मगही, मैथिली, पाली और प्राकृत विषय की काउंसलिंग होगी। 21 को हिंदी, कंप्यूटर विज्ञान, राजनीति शास्त्र, गृह विज्ञान, दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडी, ईपीएस, संगीत, उर्दू, फारसी, अरबी, बांग्ला और भोजपुरी काउंसलिंग होगी। जो अभ्यर्थी काउंसलिंग में नहीं पहुंच पाएंगे उन्हें बाद में मौका दिया जाएगा। विभाग ने यह भी कहा कि जिनका रिजल्ट निकल चुका है वैसे ग्यारहवीं बारहवीं के शिक्षक हैं, 18 अक्टूबर से ही जिलों में आयोजित काउंसलिंग में उपस्थित हो सकते हैं। तो काउंसलिंग के समय अपने साथ शिक्षक नियुक्ति का मूल प्रवेश पत्र, आधार प्रमाण पत्र और उसकी फोटोकॉपी, सभी शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र, सीटेट या फिर बीटेट अटेस्टेड उत्तीर्णता का प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज तीन फोटो, आरक्षण दावा से संबंधित मूल प्रमाण पत्र आदि साथ लेकर आना होगा। नौवीं से बारहवीं तक के शिक्षक काउंसलिंग के समय उन्मुखीकरण के लिए दो सप्ताह की तैयारी के साथ आएँ, यानी कि यहाँ पर समय भी लगेगा, तो लगभग दो सप्ताह की तैयारी करके जाएँ, दो सप्ताह तक आपको वहाँ पर रुकना पड़ सकता है। माध्यमिक शिक्षकों की काउंसलिंग की तिथि 18 और 19 अक्टूबर को घोषित की गई है। हालांकि अभी रिजल्ट नहीं आया है, तो उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। तो शिक्षक नियुक्ति को आज से 23 तक की काउंसलिंग, ये डिटेल्स आपको हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर भी मिल जाएगी, तो आप ज्वाइन कर लीजिए चैनल को, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। फिलहाल तो बहुत सारी संख्या में जब मतलब जो अभ्यर्थी हैं वेबसाइट को ओपन कर रहे हैं तो वेबसाइट थोड़ी देर के लिए क्रैक हुई, लेकिन फिर भी शुक्र है कि वेबसाइट जो है वो चल रही है और यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं है। तो बीपीएससी ने सबसे पहले तो हिंदी विषय के लिए परिणाम जारी किया था, इसमें कुल 525 अभ्यर्थियों को सिलेक्ट किया था और टॉप टेन में नौ लड़कों के नाम शामिल हैं। अब बहुत सारे परिणाम हैं जो कि जारी हो चुके हैं। बंगाली में केवल एक अभ्यर्थी जो है वो उत्तीर्ण हुआ है, उसका नाम है बर्नाली मंडल, ठीक है। और यहाँ पर आप, मैंने आपको दिखाया था स्टेटिक की स्टेटिक बड़ी ख़राब है, जो पद हैं उसके सापेक्ष बहुत कम लोग जो है सेलेक्ट हुए हैं क्योंकि कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए। और शिथिलीकरण का नियम होने के बावजूद भी पचहत्तर प्रतिशत जो सीटें हैं वो भरी नहीं जा सकेंगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन राउंड में क्या क्या दस्तावेज लगेंगे ये मैंने आपको बताया, लेकिन आप दोबारा से यहाँ पर देख सकते हैं, ये पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर दी गई है। एडमिट कार्ड लगेगा ओरिजिनल और photocopy, educational qualification certificate लगेगा, C T T, B T T, C T T, S T T का सर्टिफिकेट, तीन पासपोर्ट साइज फोटो, कोई अन्य रिजर्वेशन अगर आपने उसका लाभ लिया है तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको देना होगा। तो काबिल टीचर नहीं मिलने के कारण बड़ी संख्या में जो पद हैं वो खाली रह गए। आयोग ने पचहत्तर परसेंट सीट भरने के नियम को भी शिथिल कर दिया है। उच्च माध्यमिक विद्यालयों में लैंग्वेज टीचर के सड़सठ परसेंट पद इस भर्ती में नहीं भरे जा सके। सड़सठ परसेंट सोचिए, मतलब केवल देखा जाए तो लगभग तेईस परसेंट अभ्यर्थी ही भरे जा सके हैं भाषा के अंतर्गत। और साथ ही साथ अब ये जो पद रिक्त रह गए ना, इनको अगले चरण में जोड़ा जा रहा है। अगले चरण का जो नोटिफिकेशन है जल्दी आ जाएगा। तो स्कूल में पढ़ाई की गुणवत्ता से समझौता ना करना पड़े, इसलिए बीपीएससी ने पचहत्तर परसेंट कैंडिडेट का सेलेक्ट करने का नियम शिथिल कर दिया है। मतलब एकदम बिल्कुल जीरो वालों को भी ले लिया जाए वो भी तो ठीक नहीं है ना, इसीलिए यहाँ पर ये कदम उठाया गया है। और फिलहाल दो तिहाई पद ये खाली रह गए इस शिक्षक भर्ती में। अंग्रेजी टीचर का रिजल्ट थोड़ा बेहतर रहा, जिसमें पैंतीस सौ पैंतीस पद थे, तेईस सौ तेईस अभ्यर्थी क्वालिफाई किए हैं। बाकी की स्थिति तो आप मैंने आपको दिखाया था, आपने देखा ही है। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी बिहार शिक्षक भर्ती के बारे में। अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती के बारे में, खासतौर से डिग्री कॉलेज शिक्षक भर्ती यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर, एडेड डिग्री कॉलेजों में जो असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं, और टीजी टीजीटी पीजीटी भर्ती के बारे में। तो सारा मामला जो है वो नए शिक्षा आयोग के गठन के इंतजार पर अटकी भर्तियां पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पर होनी है परीक्षा। इसमें चार हज़ार पद तो आप जानते ही हैं कि टीजीटी पीजीटी में है, बाकी एक हज़ार से ज़्यादा पद जो हैं वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए हैं। तो ये सारा मामला रुक गया है, मतलब लगभग एक साल होने को आया है आवेदन की प्रक्रिया को पूरी हुई है, लेकिन एग्ज़ाम कब तक होगा कुछ भी पता नहीं चल रहा है। ये दोनों शिक्षक भर्तियां उत्तर प्रदेश की फंसी हुई हैं। अभ्यर्थी जो हैं बहुत ही व्यग्रता से इंतजार कर रहे हैं कि नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन के बारे में कोई न्यूज़ मिले, लेकिन कोई भी न्यूज़ नहीं है, कुछ भी पता नहीं चल रहा है। और ऐसी स्थिति में यही प्रतीत हो रहा है कि इस सत्र में तो कुछ होना नहीं है, अब अगले सत्र में ही शिक्षकों की जो भर्ती है वो हो पाएगी। आपको याद होगा कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कुल एक हज़ार सत्रह पदों पर विज्ञापन जारी हुआ था अगस्त 2022 में। परीक्षा तिथि के बारे में अभी कुछ भी पता नहीं है, परीक्षा के बाद इंटरव्यू भी होना है, अंतिम चरण परिणाम भी आना है। तो अभी तो कुल मिला के मिनिमम पाँच से छः महीने, मिनिमम पाँच से छः महीने का समय लगेगा। टीजीटी पीजीटी के बारे में बात करें तो कुल इकतालीस सौ तिरसठ पद हैं यहाँ पर, दोनों को जोड़ के हैं इकतालीस सौ तिरसठ। टीजीटी के तो मात्र पैंतीस सौ समथिंग पद हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर भी परीक्षा तिथि के बारे में अभी कुछ भी पता नहीं है और फिलहाल आपको पता ही है कि इसमें भी उतना ही वक्त लगेगा, यानी कि कुल मिला के देखा जाए तो यूपी में जो दोनों शिक्षक भर्तियां हैं वो कब तक हो पाएंगी कोई निश्चित तौर से नहीं कह सकता। हाँ, इतना ज़रूर है कि फरवरी के पहले अब ये परीक्षाएं हो पाएंगी, इसमें संदेह है। तो फरवरी मान के चलिए कि उसके बाद ये परीक्षाएं हो पाएंगी, क्योंकि आर ओ आर के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। जानकारी मिल रही है कि चार फरवरी के आसपास परीक्षा हो सकती है, ये जानकारी मिल रही है। तो अभी काफ़ी वक्त है, उसके बाद ही ये परीक्षा हो पाएगी। फिलहाल यूपी में अब मौसम बदल रहा है, ये पढ़ने का वक्त है और कंपटीशन बड़ा तेज़ हो रहा है। तो अगर आपने यूपीपीएससी की जो वैकेंसीज है उसमें आपने आवेदन किया है, यूपी ट्रिपल एस सी में भी जो है पीईटी के बारे में अगर बात करें तो पीईटी का जो एडमिट कार्ड है वो आजकल में आ सकता है, ये जानकारी प्राप्त हो रही है। तो जो अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं, फिलहाल अब मौसम थोड़ा सा अनुकूल हुआ है तो अपनी तैयारी में और गति दें, ठीक है। और घूमना टहलना जीवन भर होता रहेगा, लेकिन अगर जेब में पैसे नहीं होंगे तो फिर आप क्या करेंगे। तो मौसम जो है वो अच्छा हो रहा है, तो आप आप लोग पढ़ें और करंट अफेयर के लिए अगर आप लोग परेशान हैं करंट अफेयर की तैयारी कैसे करें, तो बेहतर होगा कि एक बार मतलब ये पीडीएफ जो मैं आपको अवेलेबल करवा रहा हूँ विशेष नवरात्रि ऑफर के साथ, इसको एक बार आप ज़रूर देखें। यहाँ पर मैं एक बार आपको सैंपल दिखा देता हूँ। देखो क्या है ना कि UPSSSC PET के साथ साथ अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जैसे कि LT Grade, Assistant Professor, BEO, RO ARO के लिए मई से लेकर सितंबर तक का ये करंट अफेयर है। इसमें आपको रीडिंग टिप्स भी मिलेगा और आपको जो है ना बिल्कुल टू दी पॉइंट सारी चीज़ें दी गई हैं। और सबसे बड़ी बात यह है ना कि लास्ट में ये जो पोर्शन है यहाँ से आपको कई सारे प्रश्न मिल जाएंगे डायरेक्टली। जैसे कि यहाँ पर मैंने, अ, सभी महत्वपूर्ण सम्मेलन, अवार्ड्स, महत्वपूर्ण सूचकांक, साथ ही साथ युद्धाभ्यास, महत्वपूर्ण गांव, महोत्सव, राज्य, चीज़ें मैंने बिल्कुल समराइज कर दिया है। इतना भी पढ़ लेंगे तब भी आपका, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। बाकी चीज़ें जो हैं बिल्कुल टू दी पॉइंट हैं, आप देख सकते हैं और इसका प्रिंट आउट भी आप आसानी से ले सकते हैं। और ये पाँच महीने का है, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर महीने का है। और चीज़ों को कैसे रखा गया है ये मैं आपको दिखा देता हूँ, नहीं तो आपको लगेगा कि क्या सर क्या बता रहे हैं। देखो जैसे कि ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं, बिल्कुल क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको मिलेगा, आप खुद ही देख लीजिए। Dada Saheb Phalke lifetime achievement award किसको मिला? वहीदा रहमान को। तस्वीरें लगा दी गई ताकि आप पहचान सकें। पहले अवार्ड किसको मिला था, थोड़ी सी डिटेल्स दे दी गई है ताकि आप जान सकें, ठीक है। इसी प्रकार से बीट अधिकारियों को किस नाम से संबोधित किया जाएगा, तो शक्ति दीदी के नाम से। यहाँ पर देखेंगे तो एम राजेश्वर राय के कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ये डिप्टी गवर्नर हैं कहाँ के? रिजर्व बैंक के। जो चार डिप्टी गवर्नर हैं उनके नाम मैंने यहाँ पर दे दिए हैं, ठीक है। इसी प्रकार डे वाइज आपको सारी चीज़ें दी गई हैं और बाद में समराइज किया गया है। तो शानदार पीडीएफ है। अ, वैसे तो खाने पीने में, घूमने टहलने में लोग बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं, लेकिन एजुकेशन के नाम पे नहीं करते हैं। खैर जिसको जो जीवन में करना होता है वहीं पर वो पैसे खर्च करता है। तो ये चीज़ें हैं। तो ये था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि सेशन आपको पसंद आया होगा। सभी जो जो इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिए गए हैं। Thank you.